आपको क्या लगता है कि जीवन में आगे बढ़ने के लिए सफन होने के लिए एक इंसान को क्या होना चाहिए काबल होना चाहिए पर शायद आप गलत सोच तहे हैं कि बहुत सी बार ऐसा होता है कि काबल होने के बावजूत भी ब्रफती पूरे जीवन नहत करता है पर उसकी बावजूत भी उसे कभी सफलता मिलती ही नहीं ऐसा क्यूंहोता है ऑलौह इसका connection आपकी कुनली से है आज हम यही जानेंगे गुरुदेश से इसी विश्व पे चर्चा करेंगे पर हमेशा की तरह शो की शुरुवात से पहले आप सभी को याद दिला दू कि Facebook पर गुरुमंत्र पेज को like कीजे और वहाँ आप गुरुदेश से अपने सवाल भी कर सकते है और इस वक टीवी स्क्रीम पर जो email ID फ्लैश हो रही है याने कि www.gurumans.itvnetwork.com इस तरह आप हमें mail कर सकते है और इसके जरीया आपको हमारे शोग पर live caller बनने का भी मौका मिल सकता है और अगर आप गुरुदेश से सीधा संपर करना चाहते है तो अभी फोन इठाए और टीवी स्क्रीम पर फ्लैश हो रहे फोन नंबर पर कॉल करें और अगर आपके पास पैसे नहीं है और आप अपने भविश्य के बारे में जानना चाहते है तो परिशान मत होईए उसके लिए गुरुदेश के संस्थान में जाएए और निशुल्क अपने भविश्य के बारे में आप जान सकते हैं अब इससे जादे तरीके आपको और कहा मिलेंगे गुरुदेश विश्य से शुरवात करते है आज का विश्य कई लोग इससे खुद को जोड़ कर देश पाएंगे क्योंकि लगता है कभी-कभी कि हम लोग इतनी महनद कर रहे हैं काबिल भी हैं पर हमें काम्याबियासिल नहीं हो रही है तो ऐसा क्यों कर रहा है परमात्मा हमारे साथ तो जानना चाहूंगी कि कुंडली में ऐसे कौन से योग होते हैं जो काबिल होने के बावजूद भी व्यक्ति को कभी सफ़ल नहीं होने देश पहली बात तो बताएंगे एक पार बदालता है वाले ये जो क्यों शब्द है न ये क्यों शब्द सिर्फ इस धर्ती के लिए कि कोई सवाल जवाब हो कोई कार्या हो कुछ भी हो उसके अंदर क्यों लगाओ तो उसका जवाब है लेकिन अगर हम किस्वत की बात करें परमात्मा की बात करें और उसने जो हमें देना है या नहीं देना उसके क्यों का कोई सवाल ही नहीं उठता क्योंकि आपको जवाब देने कोई नहीं आएगा कि ऐसा क्यों जवाब सिर्फ एक ही होगा और वो होगा कि जनम कुली के अंदर ये फलाना योग मना हुआ है और इसके कारब ये काम खराब है लेकिन ये क्यों बदा है इसका जब आप पैदा हुए तो वो एक छाप है जैसे सरकार का असूल जो बन गाए असो बन गाए और जो अप्लाई उसने कर दिया असो कर दिया उसके पीछे क्यों कौन सुनता है ये ऐसे बहुत सारे कनून है जो common यह को नहीं सुना जा सकता क्योंकि वो सरकार ने पारिद कर दिये इसी तरह से उपर अली सरकार है जो सारी सरकारों को भी चलाती है वो जो कानून लिख करें रिता है उसके आगे क्यों बनता ही नहीं है अब यह योग है आप देखाए कि काबिल होने के बार्वसुद भी जो काम जबनी होते है शनी और ब्रहस्पत्य क्या करें इसका अकेले ब्रहस्पत्य 11 वेस्तान पर बैठे हो तो परडिक्शन ये आती है कि जब तक पिता और भाई साथ में या पिता तुल्य भाई साथ में तब तक इनसान राजा और अगर इनका साथ छोड़ा तो एक मच्छर कोई से भी मुकाबला करने की कोई ताकत नहीं बचेगी जबिए क्याने का मला बुद्धी अपने आपको यह गया नहीं मितेती है और यह महायोग जो खराब बन जाता है वो कैसे अगर शनी देव खराब वबस्ता के अंदर धर्मभाब में हो और उनकी पूंध रश्टी ग्यारवे घर के अंदर बैठे हुए बस्ताथी पे हो तो ऐसा इनसान को का जाता है मुद्धा दोली यानि की ऐसा इनसान बहुत जल्दी डरने वाला भी होता है बहुत जल्दी आवेश में आने वाला भी होता है ऐसे इंसान को जिन्दगी में कितना भी लिखाया पड़ाया जाये, कुछ भी जनाया जाये, वो इनसान किसी काम को कभी पूरा नहीं कर पाता है। ऐसा इंसान अगर अभी रोके हटा है, उसकी पसंद का उसे महौल मिलते ही, वो खिल-खिला करके हस्ता पी है। और ऐसे इंसान को समयधारी कितनी भी सीखालो वो जब अपना वहवार करेगा तो ऐसे लगेगा इससे समयधारे इंसान ही कोई निए जब रोग डालके कोई काम कर办र लगेगा वी मास्तर ही हैं लेकिन अल्टिमेली उसके रिजल्ट जीरो जाने कि वो कामों को जाला देर तक याद नहीं रख पाता है और यही वो लोग होते हैं जो रोज काम की त्यारी करते हैं लेकिन कोई काम नहीं कर पाते हैं यह योगी ऐसा खराब है और जबकि इसादाब की जाएं तो इनसे अच्छा जानी कोई नहीं करम की बात की जाएं इनको सारी दुनिया की नालेज to let इनके साद मैंटिमेंट की बात की जाएं तो इनसे अच्छा आड़वाइज कोई नहीं देता और किसी भी तरह के टेकनिकल काम करने हो तो इनको पहले से पता होती है ये सारे गुन इनके अंदर होने के बाज़ दूल ये कभी काम नी कर पाता है एक तो ये योग बड़ा खराब है एक और योग का मैं जिक्र करूंगा पता नहीं इसका सवाल कप पूछा जाएगा लेकिन ये जोग बड़ा खराब होने के कारव ये बताना बहुत से पूली अगर जनम कुली के चौते घर के अंदर मंगल हो और बुद्ध बारवे घर के अंदर हो ये इतना बुरा योगा कहते हैं बुद्धी ही खराब होके और बुद्धी खराब होने का मतलए ये है कि ऐसा इंसान रोज चाहे मेहनत करे चाहे अपने किसी तरह से सिखाने पढ़ाने का काम करे कुछ भी करवाने का ऐसे इंसान के पास से होने ही उल्टे काम होते हैं यानि कि वो जो काम करता है उसमें कमी निकलाती है और कभी सही तरीके से नी चल पाता और ऐसा इंसान जिसके साथ भी जुड़ा हुआ होता है उसके दुखों का ये कारण ही बनता है क्योंकि इसके पास से कुदरती तोर पे होने ही गलत काम होती है तो जो हमने पहला यह कहा कि हिसान लगता समझ जा रहा है हर तरह से काबिल भी होता लेकिन कामजाब नहीं होता अगर यह यह किसी की मिजदम कुली के अंदर हो बेड़ा उसको यह उपाई करना चाहिए कि तर्ताली जिन लगाता बारा साबुर बदाम लेके उनको हल्दी से पीने करके पहने वो गरीबों को बारते यानि कि रोज के यह बारा साबुर बदाम और लेकिन यह किसी पॉलितिन में डालके नहीं काजस के लिफाफें में डालके लेके जाएं तो जाला अच्छा और अपने हाथ से ही हल्दी लगाएं तभी यह काम करेगा और उसके बार उसे लगातार सालों साल हर हफ़ते शनिवार को यही बारा साबुर बदाम को हल्दी से पीले करके इनको दान देते रहना पड़ेगा आप समझे लो कि यह जीने का टैक्स है तभी अच्छे काम तुमारे पास से खुपाएंगे जिनकी कुली में यह योग है दूसा योग जो मैंने बात करी कि मंगल चौथे घर में पुद्वार में सालता यह बहुत ही बुरा योग है और यह जिन्दीगी में कभी सुख ही नहीं रहने देता चाहे गरस्ती हो चाहे कमाई हो अपना सबाब हो दुनियादारी हो सब के अंदर बिकार के रखता है अगर इस तरह का योग जिसकी कुंडी के अंदर हो बिटा चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की दोनों बराबर के दुखी होते है या ये लगालो के दूसों के दुखों का कारण भी होते है तो इसका इलाज बेहत जादा जरूरी है मर्द हो और अरत हो बेटा उसको भीच में से अपना नाक्षिदवाना चाहिए 96 दिन के लिए गले के अंदर पीले रंका धागा धारन करना और उसके अंदर ताम बेटा छीर वाला पैसा धारन करना हमेशा के लिए बहुत जरूरी है और 43 दिन लगाता खाली मटका धकन लगाके उसको जल परवा करना और उसके बार में 47 हफते यानि कि 43 बुदवार खाली मटके को धकन लगाके जल परवा करना बहुत जरूरी है और हर मंगलवार को 400 ग्राम चावल दूद के साथ दोके उनको जल परवा करने साथ जब तक ये उपाई नहीं होंगे ये बुरा जिसीब नहीं जाएका दूर और चाहे कितने भी जगा से क्यों पूछते फिरो कितने भी मंदरों पर जाकर के परमात्मा के सामने खड़े होके क्यों क्यों पूछ के हाथ जो कहीं से जवाब नहीं आने वाला बेटा क्योंकि प्रमात्मा जो लिख देता है ना उसका जवाब देने स्वयम धर्तितनी आता तो इसलिए यह उपाय तो बचा लेंगे लेकिन यह क्यों भूने पे कहीं से कोई लाज नहीं मिलने वाला तो इन उपाया को करो दाता जरूर सुख देगा बढ़ी महनती बड़ी पढ़ाई लेते हैं अच्छे कॉलिच्ध से भी शिक्षा प्राप्त कर लेते हैं नौकरी लगने वाली होती है सब अच्छा चल रहा होता है पर एकड़म से डिप्रेशन उनने हो जाता है तो उसका खुरी से क्या सम्बन देंटा है एक योग आता है लाल किताब के अंदर जो शनी चंदर का योग है प्राकरमस्तान का इसके अंदर एक पहावत लिखी गई है कि घर के अंदर संदूक्ची तो होगी लेकिन धन से खाली होगी इसमें ये भी चीज पाई जाती है कि ऐसे इंसान के पुर्खों के समय का कोई गल्ला या संदूक चला आता है जिसके अंदर की वो पहले पैसे और अची चीज़े रखा करते थे और अब उसके अंदर कबार वगरा रखे पता नहीं कहां पर फैका हुआ है जिसको कभी कबारी देखने को मिलता है ये शनी और चंदर का मेल हो और बुद्ध खराब ववस्ता के अंदर बैठा हो ऐसे में इंसान लिखाई पढ़ाई करता है या कुछ भी सीखता है और ऐसी वस्ता के अंदर बैठा तरह के इलाज करने के बाद जूर भी और बच्चा लगता बिलकुल नार्मल है कि जब वो बात करेगा तो बिलकुल नार्मल लेकिन क्यों वो अग्रेसिव हो गया क्यों उसको बाहर किसी के साथ भी गुले मिलने में दिक्त आने लगी क्यों वो दूसरों को फेस नहीं कर पाता और क्यों उनसे डर लगता है उसको पता भी चलता और ऐसा बच्चा फिर घर से ली निकलता और घर से निकल के जाना भी हो तो उसे किसी ना किसी अपने का सहारा चाहिए होता है ये इस तरह के खराबी हज़े हलात देता है एक और बात ऐसे बच्चे की मां को भी जिन्गी में तकलीफे बहुत भूगने को मिलती है या उनके साथ कुछ बुरा होता है और घर के अंदर जैसे ही सीलन आती है जैसे ही मां में खराब पुचाते है और खास तरह के घर के दक्षिन की तरफ की जो डिवार होती है या जगा होती है वहाँ पर अगर सीलन के हलात बढ़ जाए तो ये चंदों शनी वाक्ति में बुरा फाल देही देते है आसी वस्ता पे हमें बुद को शनी के दुश्मन ग्रह के साथ मिला करके उसकी सही जगा पर पुचाए जाए तो बेटा ये सुख दे जाता है तो उसके लिए क्या करना होता है तर्टालीस दिन लगातार लाल फ्रिक्ट्री लेकर के घास वाली जमीन के अंदर अगर दबा दी जाए तो बेटा बुद अपने काबू में आ जाता है और वो अच्छा फाल देने लगता है और इसके बाद दूसरा उपाई भी करना बहुत से बुटी है कि अगर बज़र्गों के समय से चला आरा किसी भी तरह का संदूक या संदूक्ची या गला वगरा हो गर पे रखाओ तो उसके अंदर अगर बेकार और कबार की चीज़े है तो उनको निकालो उसको बिलकुल साफ सुत्रा करके पेन रंगरोगन करके उसको वापस इस्तेमाल करना शुरू करो और उसके अंदर पैसा खाने पीने के चीज़े या रोज मरा के खच की चीज़े बिटा ये उसके अंदर रखने शुरू करो यो भी एक तरह का अब शागुन को टालेगा और ये अच्छा करेगा ऐसे बच्चे के कबरे में खास औरते चांदी की ठाली में गंगा जल भरके उसके कप्रवाली अलमारी के अंदर रखो और हर चंद्र गहन के उपर थोड़े से नावियल और थोड़े से साबुन बदान लेकरके इस बच्चे के सर से साथ बार उतारके उनको जल परवा करते रहो तो ऐसे बच्चे जो परड़ी करके डिप्रेशन में हैं बगाई यह उपाई करके दिखो जरूर इससे दिजार मिलेगी और जिनगी में कामजाबी मिलेगी गुरुद्यव कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बड़ी ही काविल होते हैं पर गलत संधिपी में पढ़ जाते हैं जिसे नशेर के लिए आदत में हो जाती है ऐसा क्यों होता है जबन के लिए यह चंद्र और बुद्ध का मिल बहुत ही बुरा माना जाता है हम लोग जो नॉर्मल हैं जिनका चंद्र बुद्ध का मिल नहीं है इन लोगों की एक खास्यत होती है कि यह कुछ तो बोलड़े होते हैं और कुछ और ही सोच रहे होते हैं यानि कि बोलना कुछ सोचना कुछ और यह आपस में एक बात जो भू से निकल रही है और दूसरी जो मन में चल रही है इनका तालुका मिलाने में बहुत काम्याब होते हैं सब लोग लग लग लेकिन चंद्र बुद्ध की एक प्राब्लम होती है कि इनका दिल और दिमाग लेकिता है या produces वही सोच रहोतो हैं और जो सोच रहोते हैं वही बोलते हैं इसलिए इस योग को बुरा माना जाता है और यही वो लोग होते हैं अगर इनको नशे की लट लग गई North наверное नशे की तरह बढ़ते चले जाते हैं क्योंकि यह एक ही चीज के ओपर concentrate कर पाते हैं और यही लोग ऐसे होते हैं कि अगर कोई negative thought इनके दिमाग के अंदर आ गया तो यह उस बात को पकड़ के बस उसी को लगाता नंबे समय तक में तरके जीते रहते हैं यह बहुत ही गंदा योगा पटा इसलिए इस योग को हटाना बलकि लाल किताब के अंदर तो यहां तक भी बुद्ध और चंदर के मेल को बताया गया है कहते हैं नशे बाजों का सब्ताज यह तक भी उसको बोला गया है तो इस योग को अगर हटाना हो तो बिदा अगर इस तरह के अहलात और बच्चा नशे में जा रहा हो और उसके काम खराब होच चुके हो और इलाज कराने के बाद समझाने के बावजूद भी वुकाबू में ना रहा हो तो सबसे उत्तम है देसी गी का सूजी का हलवा बनवा करके एक ही दिन के अंदर सो कम्यों को बठवाता हो समझे और उसके बाद हर बुदवार को या हर सोमबार को देसी गी का हलवा बना करके ये मंदिर चगा करके ये बच्चियों को बारते चले जाए इनको करके देखिए ये चंदर बुद का मेल कुछ न कुछ अच्छे पन तो आपको जुरूर देगा और ये नशे से शुटकारा जनुर दिलाई इससे पहले आगे बड़े हमारे साथ एक लाइफ कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ नरेश पाल जुड़े हुए हैं नई दिली से जी नरेश जी गुरुदेश साब जो कुछ भी सवाल करना चाहते हैं उससे पहले जन्म की तिथी समय स्थान बता दीजे और फिर सवाल पूछ लीजे गुरुदी परणाम मैं नरेश पाल सिंग जन्म स्थान दिली जन्म तिथी सौनस स्थान दिली जन्म समय गुरुदी मेरा सवाल ये है कि मुझे इस समय में विवारियों ने किया रखता है तो क्या मुझे कोई रुपाय बता है बिदा तुमारे जन्म को ली के अंदर योग ही ऐसा है ये शुकर और राहू का मेल कहते पत्मी के सुक रुपाय पैसा और अपना स्वास्ते तीनों का दोह निकालता है ये बहुत ही बुरा योग है दूसरा एक और योग है तुमारे अस्टम भाव के अंदर ब्रसपर सूरे, शनी और बुद्ध ये एकठे बैठे हुए ये भी बिमारियों के कारक्ट बन जाते है तो दोदू योग हो गए और ऐसे बे कामकाज की सैटिस्ट्वेक्शन भी मिल पाती रुपाय पैसे प्रपर्टी के लिए भी कम्यों के योग बनते है तो यही योग ही बहुत है तुम्हारे ये सवाल जो तुमने किया है इसके अंसर में बटा इसको ठीक कर दो सब अच्छा हो जाएगा इसके लिए करना क्या है सबसे पहले एक चांदी के बरतन के अंदर शहर भरके अपने सोने वाले कमरे के अंदर रखो या घर के साउट एस साइब के अंदर तुम इसको रख सकते हो एक चांदी की डिबी के अंदर शहर भरके उसे भी अपनी जेप पे रखो और तीसरा तर्तालिस दिन लगाता दूद के अंदर मक्षन डालके उसे मंदिर के अंदर देना और 27 दिन लगाता छे निले फूल साज के समय जमीन के अंदर तबागा फिर इसके बादे किसी भी एक शनी वार को आठ किलो उड़े साबुत को सरसो का तेल लगाके जल परभा करना और हर रोज नहाने वाले पानी के अंदर दूद डालके नहाना यह उपाई कर लो बिटा इससे यह सारा बुरापंस माप्त हो जाएगा पत्नी के सुख कामकाज के लाब अपना स्वास्ते तीरे में काफी एक तमता मिलेगी खुश्या देबागा पुश्या इससे पहले आगे बड़े हमारे साथ जुड़ गहें एक सेस्बूक कॉलर शगुन जुड़े हुई है भिवानी राजस्थान से जी शगुन शगुन की जनकी दिथी है 22 अगस 1998 जनका समय है तीन बच के 40 मेन पीयम जनका स्थान है भिवानी राजस्थान सवाल है सरकारी नौकरी कपने बिड़त बारी कुल्ली के अंदर जो योग मुझे नजर आ रहे है ये सरकारी नौकरी के लिए थोड़े कमसोर है ये ऐसा दिए कि नहीं है बिलकुल है लेकिन काफी कमसोर है उसका कारण क्या है एक तुम मंग लिक हो जो डेली इंकम के अंदर बैठा हुआ ये जो मंगल है तुम्हे अपनी जनम कुली में आठमे घर में नजर आता होगा लेकिन ये साथ में में है ये जो मंगल है ये सोया हुआ है जो शादी शुदा जिनमगी के लिए हलका सट ले और डेली इंकम को अस्थिर करता है एक तो इसे जगाना पड़ेगा और दूसरा सरकारी नौकरी का कारण जो सूरह हो उसके साथ बैठे हुए राहू ये खराबी दे रहे जो कि तुमारे बंते बंते कामों को बेगारेंगे और पूरा काम याद ने होने देंगे और खास तोर पे अगर तुमें डेस्ट एलस्जी रहती है या किसी की तरह का जुकार्म साइनस रहता है तब भी ये खराबी के हलाब देंगे और अगर ये टांगों की जो जांगोला हिस्सा है इसके अंदर अगर ये दर्द बनाता है तो तब भी ये खराबी के हलाब तो इसके लिए सबसे पहले उपाई करो क्योंकि यहां तुमारी सरकारी नौकरी लगने की डिएट अगर कही जाए तो वो लगाता चल रहा है लेकिन ये लगने नहीं देंगे ये योग खराब है तो सबसे पहले तुम्हें साथ एट की दिवार हर रों सुबा बनानी और शाम को गिरानी है ये तर्टाली जिन लगातार करना है तुमने बटा नीचे साथ आट हीटे रखे उट के उटर हीट रखे सुबा बना दो और शाम को गिरानी है दूसरा दूसरे पहले के अंदर तर्टाली जिन लगातार आठ खोटे सिके लेकर के उनको जल परवा करना है और अपने वजन के बराबर जवार लेकर के उसको मंदर के अबना दे के और अपनी मां को कहो कि तर्टाली जिन लगातार ने ये लगातार एक साल तक करना है हर रोज एक मुठी चावल लेकर उनको दूद के साथ दो करके कवों को खिलाती रहे इतने सोपाई कार बिटा सरकारी मौकरी के योग भी त्यार हो जाएंगे अच्छे अलागता तो शलिए से तहले आगे बड़े हमारे साथ जुड़ गए है एक सेस्बूक कॉलर वरानसी इसे बिजेश तिवारी जुड़ गए है जी ब्रिजेश जी अपने बेटे के बारे में पूछना चाहरे हैं ब्रिजेश तिवारी जी और डेटब वर्थ हैं इनके बेटे के 27 अगर्श दो जार एठारा जन्म का समय है रात के दस बचकर बाइस मिनट अस्थान है मरूई वरानसी सवाल जैने डिक पूछ रहे हैं बच्चे का भीशे कैसा रहे हैं जन्म कुली किसी की भी हो उसके अंदर कुछ एक हालात तो बिलकुल फिक्स होते हैं और बाकि सारे दुराहे होते हैं और यही दो रहों के बारे में अगर पहले से माबाब ख्याल कर ले तो बच्चा कभी भी गलत रास्ते पर निकल के अपने जीबन को इस तरता की और नहीं लेके जा सकता और सही रास्ते के बारे में पहले से चैन करने बेहर ज़रूरी है जैसे अभी मंगल केतु का मेल इसके भागे सान में मेहनत के लिए बना बहुत अच्छा है लेकिन इस बच्चे के आने के बाद इसके पिता किया अपने भाईयों के साथ में बहुत अच्छे हलात रहे हुँ उसके लिए कमजोरी होगे इसलिए इस योका सबसे पहले इलाज करके चलना हो और वो क्या करना है एक चांदी के बरतन के अंदर शेहर बरके घर की नीम में दबाना और घर में कुटा पालना ये बहुत जरूरी है दोसी तरफ आज़ो सूरे बुद का मेल बेहत बेहतरी बेटा हुआ कहता बच्छा लिखाई पढ़ाई भी करेगा बच्छे की लिखाई पढ़ाई के साथ में अच्छे अहलात बनेंगे और आगए चलके ये इस तरह के अहलात बहुत है कि अपने ही काम के अंदर कोई नहीं खोश करे और जिसमें बहुती है कामजाबी के योग देता है लेकिन चंडरमा ऐसे स्थान पर बैठे हैं जो कहते हैं कि बिजनेस के अंदर नहीं जाने दूगा अगर तो किसी भी तरह का परफेशनल बना या किसी भी तरह की नौकरी पर रहा तो उत्तम हलात हो तो इसे लिए पहले से पर फेर रहना कि या तो इसे परफेशनल बनाना या फिर इसको किसी नौकरी के लिए त्यार करना है तीसी बात शनी अश्टम भाव का भी ये भी कहता है कि किसी ना किसी तरह की खोज्विन की आदध पूरी तरह से रहेगी छान्विन की आदध रहेगी एक तरह के रिसेर्च मोल में ही रहेगा ऐसा इंसा और कोई नोग नए चीज बना करके जीवन के अंदर त्रक्की पाएगा तो शनी भी पूरी तरह से स्पोर्ट के आते हैं लेके शुकर और ब्रस्पति का मेल बीमारी के घर के अंदर बैठा हुआ अगर इसको बीमारी देनी है तो पैदा होते ही देता है और उसके बाद तकलीफ को जड़ा बड़ा पाए और यह कोई शुक्र अगर जब खराब भी पर आजाता है तो यह अपनी ही तरह की सुझ देता बाकि कोई भी ग्रह कितने भी अच्छे हलाब दे रहे हूं उनको नहीं चलने देता तो इसलिए थास जान यह रखना है कि इस बच्चे के पढ़ने लिखने में अगर कोई शुरबात म लगा के जल परवा करना तब यह अच्छे पन पर आए और अगर ऐसी कोई प्राब्लम नहीं है तो किसी उपाई की जूट नहीं है इसको ऐसे के ऐसे ही रहना है फिर उसके बार करना है हर साल इसके जनम दिन के बाद ताली दिन लगाता थोड़ा सा दूद लेके शरी मंदर से कहलता देते रहो बस इतना ही बहुत है और शनी इतना अच्छा बैठा हुआ है अगर इसका सही यूज किया और इस बच्छे को प्रफेशनल लाइस की तरह या नौकरी के लिए तुम्हारा यही बच्छा तुम्हारा बहुत अच्छा नाम करने वाला होगा लेकिन उसके यह अभी से कुटा तुम्हें घर पे पालना पड़ेगा और चांदी के बरतर में शायद अपने घर की नीमें दबाना पड़ेगा सुक्ते पड़ेशनल इसके साथ वक्त हो गया है चोज़े से ब्रेक का कही मत जाएगा पॉरन हाज़न आदा सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सअधम पंठ तराद देख रहे हैं गुरुमन सब्सक्राप की नचट के कारण अपना बना बनाय सब कुछ देगार देते हैं अच्छी मौकरी होती है चाल बिजन्स होता है कारोबार होता है और बस शराप की नच्ट ऐसी लगते हैं कि सब कुछ बरबाद हो जा जिस तरह का बुद्ध होगा शनी उसी तरह का फ़ल देगा यह जो यूग बनता एक इसके अंदर है इनसान शनी की चीज़ों की तरफ जारा जुखाद होता है यानि कि शराप की तरफ, मास की तरफ लेकि जो शनी होता है यह चुटा भी होता है, यह आजसी भी होता है, यह जूटा भी होता है, यह बिमारी वाला भी होता है शनी के कारणी यह सारी चीज़े बनती है तो जब इस तरह की योग हो, यानि कि बुद्ध के गारे में शनी हो और शनी वही करेगा जो बुद्ध कहेगा और ऐसे जो इनसान को एक बार बुरी सोसाइटी की लख लग गए यहने कि शराब मास के अंदर या या शिक के अंदर किसी तरह की उतने लगा तो उसका अपने उपर से कंचोल खो जाता है इनका शनी खराब हो चुका होने के कारण यह लोग चाप लुसी के मोड में आ जाते हैं यहने कि जब इनको अपनी जबीवत पूरी करनी है तो इनसे अच्छा कोई नहीं होगा और जब इनकी जूप पूरी होगी है यह नशे में हुए तब इनसे बड़ा नवाब कोई नहीं होता और यह किसी को कुछ नहीं समझते हैं एक और चीज़ शराब का काम है लोगों को उनकी याद रखने वाली चीज़ों को भूला देना इसलिए जो लोग नॉर्मल जिन्दगी के अंदर भी बेली जादा शराब पीते हैं और इस तरह का ख़राब जोग नहीं भी है तब भी अगर वो शराब जादा पीते हैं उनको आप देखिए कि वो अभी शाम को यह सोचते हुए सोते हैं कि सुबह उठके ये चीज़ए नियाद रखेंगे ये चीज़ए रखेंगे लेकिन नेक पर इस योका इलाज तबी का अरगर होगा अगर ऐसे इंसान के चंदर और मंगल को भी मजबूत कर दिया जाए और चंदर और मंगल को अगर मजबूत करना है तो सबसे पहले अगर योपाई करना है तो ऐसे इंसान को रोओ सुबा थोड़े से दूद के अंदर शहर मिलाकर के पिलाना बेहद चलूरी है इससे चंदर मंगल उसके अंदर जाएंगे उसको सात्विक सोच के लिए ये विजित करेंगे क्योंकि शनी को अच्छे करने के लिए हमें चंदर और मंगल दोनों की साहता चाहिए होती है ये ना हो तो शनी अच्छा होना मुश्किल होता है फिर उसके बार इसके उपाई शुरू करो और वह उपाई क्या है कि 40 दिन लगातार ये आम के पेड़ के उपर आम लगने से अगर इनमें से जो भी बैठा हुआ है अगर इनमें से जो भी बैठा हुआ है अगर चंद्रमा बैठा है तो वही अनार की कटोरी वाला उपाई यानि कि स्टील की कटोरी के अंदर 84 टुकडे अनार के छिल्के के डालकर उटको दूट से बरके रात को सराने रखकर करें और सुमा मंदर में दे और अगर वहां पर सूरे बैठा हुआ है तो फिर 43 दिन लगातार तामदे का पैसा जल परवा करें और ऐसे इनसान के सर को हमेशा ढखके रखना बहुत जरूरी है जिसमें नीला या काला रंग बिलकुल ना हो तीक है यह उपाई करें इन उपाई के होते ही इस इनसान के मन के अंदर स्मक्य परमात्मा डालेगा सरदुदी डालेगा और इसके बार वह धीरे धीरे करके वाके में शराब छोड़ने में सक्षन हो जाएगा लेकिन जब तक यह उपाई नहीं होते हैं आपने देखा होगा कि ऐसे लोग 15-15-20-20 मिहना मिहना भी शराब छोड़के लेकिन बाद में फिर उसी लख में डूप जाते हैं लेकिन जब वह शराब छोड़ते हैं तब अगर यह उपाई साथ में करवा दिये जाए तो उसके बाद पर मात्मा जरूर अच्छा रखेगा और उसके बाद हर शनीवार को शनी के दान जरूर करते हैं गाता खुश है तो चली इससे पहले आगे बेरे हमारे साथ जूड़ रहे हैं एक सेस्बूक कॉलर जी प्रतीक तो प्रतीक की जन तती है 11 जूर 1989 जनका समय है शाम के साथ बजे और जनका स्थान जैपो राजिस्थान नौकरी में तरती कैसे मिले लिए जनका समय है आए बेहल ममूली के साथ ही तुम्हें ये सब कुछ मिल जाएगा एक बात और नंबर दो थीक है? तीसरे एक और योग है चंदर केतु का मेल तुम्हारे नौवे ज़र में ये जो योग है कर सबसे पहले तुम्हारी नौकरी का धूम्हे है? ओक् पहला पाइटी ये करो दूसर पाइट नौ दिन लगाता तवा चिंटा या अंगिती कोई भी एक चीज ले करके वो साथ चलते हुए सादों को दान दो इतने में तुमारे नौकरी के अहलात बहुत अच्छा हुए लेकिन अब 43 दिन लगाता चार पीले निम्बू बिना दाके मंदिर में दोगे तो तुमारा पूरे परिवार के अंदर खुश्यों के महौल आएगे और उसके बाद में अगर तुम सोने में मोती लगवा करके धारंग कर लोगे या फिर चोटे वाली फिंगर में तो ये सोने पर सौगा ह और तुम्हें काफी अच्छे सुख मिलेंगे और ये तो मैंने तवा चुम टांगिफी के अवला उपाई दिया है ये अगर तुम हर साल करोगे तो तुमारे लिए बहुत ही उत्तम हलात रहे हैं खुश्य है तो चलिस से पहले आगे दरे हमारे साथ जुड़े हैं एक फेस सरकारी नौकरी कब लगेगी कुल्डी के अंदर बहुत अच्छा योग है कि जो सरकारी नौकरी लिए वाके में है लेकिन वाटा एक ही योग है जो बहुत खराब कर रहा है सूरे को और वो है तीसरे घर में बैठे हुए केतु देव सूरे को पर जो द्रश्टी डाल रहा है बटा इसकी वज़े से वाके में कामकाज के मामने में नौकरी लगने मामने में अर्चने आ सकती है अगर तुम इसको ठीक करके चलो तो काफी कुछ अच्छा होगा एक बात है ये दूसरी बात ये जो अभी तुमारी उम्रे चल रही बटा है इसके अंदर भूल के भी दूद और पानी का डाल नहीं करना समझे किसी भी तरह का प्याओ नहीं बार साज़नी क्रूप से लगवाना और ना ही कोई छबीर बग़र बाटने हाँ शम्शान घाट में या किसी हॉस्पिटल में प्याओ लगवाना हो तो बेशक आख बंद करके लगवाना वो बलकि नौकरी लगने में तुमारी और अच्छी मदद करेगा ठीक है दूसरी बात यहाँ पर कुट्टा अगर तुमारे घर में होगा तुमारे लिए बहुत ही उत्ताम है और कान के अंदर या तो सोना पैनना या हर कान के पीछे केसा लगाना ये भी तुमारे लिए नौकरी लगने के लिए बहुत ही उत्ताम हुपाई है अब फाइनल उपाई तर्तालीस दिन लगाता तीन किले ये बेटा मंदिल के अंदर दान दो और हर तीन मीने में तीन किलो कच्छे कोईले जल पर बाट रो और एक सोने का सूरे दो चार ग्राम का बनमा के लाल धागे में प्रोके ये अपनी कंठी के उपर ये दारन कर लो और शम्शान घर में प्याव लोगा इतना स्वापाई करते ही तुमारे लिए हर तरह से उत्ताव वलाद मनेंगे और तुमारी सरकारी नौकरी के योग बिलकुल तियार होते हैं खुश आगा तुशरी से पहले आगे वड़े हमारे साथ पेस्बूक कॉलर जुड़ी हुई है त्विंकल हर्याणा से जुड़े हुए हमारे साथ जीट विंकल जन का समय है रात को नौ बज के पच्चिस मेरे और जन का स्थाने हर्याणा विश्य कैसा रहेगा अगर तुम सवंदी सरकारी नौकरी के लिए त्यारी करती है तो उसके अंदर कूली तुम्हे बहुत अच्छा स्पोर्ट करेंगे उसका कारव ये है कि एक तरफ सूरे पाच्वे घर के अंदर बैठे हुए और शनी बहुत ही अच्छे हालात के अंदर बैठे हुए बिड़ा धनभाव के अंदर ये इससे अच्छा योग और नहीं होता धनी बनने के लिए और सरकारी काम करने के लिए और अगर किसी भी तरह के इंजिंनरिंग शलब या किसी भी तरह के टेक्निकल काम की अंदर तुम उतरती हो। या फिर फाइनस के अंदर उतरती है तो यह सारे शलब तुम्हारे लिए बहुत बढ़िया है। लेकिन मंगल तुमारी कुली के अंदर खराब है अश्टम भावका ये मंगल और केती लगन के अंदर ये हर काम को करने की डेडिविशन तो देता है कि इनसान जो सुपले ठानने करके बाज आता है लेकिन इसके साथ में एक मुसेदब भी देता है कि एनसान को अंदर ये अंदर जाला गुष्से वाला बनाना उसके गुष्से के कारण घर के अंदर के हालाँ खुराब करना और अपनी जिन्दकी के अंदर जब मंगल कर रहил जाने कि शादी के समय आता है उस वक्त में ये बहुत बड़ी मुसीब्ते दे रहता है और वही पर आकर के ये शादी शुदा जिल्गी को किसी न किसी रूप में खराब करने का काम भी करता है अगर तुम्हें जुकाम हर वक्त रहता है तो ये और खराबी के अहलाद बना देगा तो इसलिए जो खराब योग है बेटा इसका मैं तुम्हें इलाई दे रहा हूँ ये तुम कर लो और अगर तुम पूरी डेडिकेशन के साथ करके अपनी किसी दिस्टिन के अंदर इंदे से चुनकर उसके अंदर उतरती है तो तुम्हें जिनकी के अंदर बेंताहा अच्छी कामजाबी मिलेगी उपाय है तीन धातों का छला सोना तांबा चांदी में लवा करके अपने रिंग भिंगर के अंदर धारन करो हर मंगलवार को आठ हुड की रोटी तंदूर में लगवा के कुत्यों को डालो ये कम से कम 45 हथे तुम्हें करना है चांदी अपने तन के उपार जादा से जादा धारन करके रखो और हर महीने पहले शनिवार को काला सफिर कंबल तुमने दान देना ही देना है चाहे कुश्प्री हो ठीक है गुरुदेव हमारे पास समय की थोड़ी कमी है पर जाने से पहले आज का खास गुरुमंत्र हमारे दर्शकों को देते जाएए बश्प्र बड़ा गुरुमंत्र आज बात बच्चों के एबवों की हुई है और खाम खाएंके अच्छे हालात होते हुए भी खाम खाएंके बुरे हालात जिन्दगी के अंदर जो कूछ जाते हैं और जिन्दगी को तबाय कर देते हैं इसके इन सब में आपने देखा होगा कि इसके अंदर कारक शनी ही होते हैं और शरी जब बिगर जाते हैं और वो महौल के वश्मे आकर के बिगरते हैं हमेशा आस पास का महौल जब खरादी के ओपर होता है यही रिजन है कि पहले बच्चों को माँ बाप स्वे मंदिर में लेका के जाया करते थे वहां जाके पूजा में, आरती में, मंदिर की सफाई में, मंदिर के कारेों के अंदर कुछ नो कुछ बच्चे को लगा के रखते थे और जिस इनसान को भी अपने आस पास गुरू, पन्दी जी या पूजा आरती नजर आती है वो बुरे पन की तरफ में ज़्यादा जुकता ही दे आज की देट में बच्चों का लगा का बिगणना और इतनी ज़्यादा मात्रा में बिगणना और इस कदर इस हद तक बिगणना की जो की चीजे पहले कलपना यह भी भी नहीं की जा सकती थी किसी परिवार के अंदर उस अचते तो बच्चे आम बिगण चुकी उसके पीछे कारण एक ही है कि परिवार जैसे जैसे परमात्मा से दूर हो गए और परिवार ने जैसे जैसे बच्चों को परमात्मा से दूर कर दिया उसने ये बुरा पन अपने आप ही दे दिया अगर आप सोचते हैं कि आप मंदिर तो जाते हैं लेकिन कैसे जाते हैं आप जाते हैं सुबर के वक्त में गए जैसे परनाम किया आपने एक दूब जलाई पर मात्मा के एसान करके जैसे भाग गए ये मंदिर जाना नहीं हो तब जा मंदिर जाना वाकर में बले वो हफ्ते में एक बार या दो बार ही क्यों ना हो ऐसा होना चाहिए कि जिसमें आप घर से कुछ न कुछ पशाद दूब लेकर के जाए वहां जाकर के चड़ाए दूब दूब करें और आरती के समय जाए और वो आरती के समय की जो सफाई है जो फल्फूल लखने हैं जो परमात्मा को अर्फन करने हैं उन सब ले आपका कुछ न कुछ स्योग होना चाहिए और उसके बीद में आपका बच्चा आपके साथ होना चाहिए जो भी इनसान इस करम को करता हुआ चलेगा और अपने बच्चे को लगातार ये आदे डाल के चलेगा उस बच्चे का शनीप कभी खराब नहीं हो सकता सब़ेगे उसके बावजब भी अगर कहीं थोड़ी दिर के लिए खराब हो भी गया तो छोटी सी अवजाई से ही बच्चे की वापसी उटा लेकिन जो बच्चों ने मंदिर का रास्ता ही छोड़ चुके हैं वो कभी उस तरह के करमों में उत्रे ही नहीं करमकान में नहीं आर्कियों में नहीं के बेटा उनके बिगनने के चांस बहुत रहते हैं लेकिन उसके बावजब भी अगर बच्चा इस तरह का बिगड़ चुका है और खराब हलात हो ही चुके हैं तो एक उपाए उसी बच्चे से करवाई है जैसे मजी लख्य करवाई है और वो क्या करना की करके फेड के उपर जल चड़ाने से शनी अपने बुरे रूप को त्याग देंगे और बच्चे को सब्दी देंगे अगर बच्चे के अंदर गुसा है अकड़पन है नहीं सुनता और खाम खायके बुरे व्यस्टों की तरफ या बुरे हलात की तरफ भागता जा रहा ब तो शली आज के लिए बस इतना ही लेकिन कल हमें बैफिर से हाजर हो जाएंगे आपके लिए एक नया विशाय लेकर तब तक के लिए रखिए अपना खयाल और देखते रहें गुरु मन्फिर नमस्कार